Hello everyone, welcome back to Bonkers About Drama. आज की वीडियो में बात करेंगे top 5 Hindi web series 2023 की। आप सबको पता ही है कि प्रोड्यूसर डायरेक्टर यश चोपड़ा जी ने हमें ढेर सारी हिट्स दी है। ये डॉक्यूमेंट्री सीरीज यश चोपड़ा और उनके बेटे आदित्य चोपड़ा के ब्रिलियंस को सेलिब्रेट करती है। टोटल चार एपिसोड्स की ये सीरीज को देखने के बाद यश चोपड़ा जी के लिए रेस्पेक्ट दुगनी हो जाएगी। इस सीरीज को बनाने में तीन साल लगे, जिसमें टोटल 35 सेलिब्रिटीज जैसे कि अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, माधुरी दीक्षित और भी कई बड़े सितारे यश जी और आदित्य चोपड़ा की एक्सेलेंसी के बारे में बात करते हुए दिखेंगे। इस सीरीज को 190 देशों में 32 से भी ज्यादा लैंग्वेजेस में डब करके वैलेंटाइंस डे 14 फरवरी 2023 को रिलीज किया गया था, क्योंकि यश जी इंडियन सिनेमा के फादर ऑफ रोमांस के नाम से जाने जाते हैं। इस सीरीज में शाहरुख खान ने यह बताया है कि वो हमेशा से एक्शन हीरो बनना चाहते थे, लेकिन यश जी ने उनमें एक रोमांटिक हीरो देखा और ये सलाह दी कि उन्हें रोमांटिक मूवीज पे फोकस करना चाहिए। और आज हम सब एस आर के को किंग ऑफ रोमांस के नाम से जानते हैं। Netflix की इस सीरीज को I am D B में 7.9 की रेटिंग मिली है। अगली स्पाई क्राइम थ्रिलर सीरीज है द नाइट मैनेजर, जो कि सेम नाम की ब्रिटिश नॉवेल और Tom Hiddleston starrer British web series का Hindi अडेप्टेशन है। इंडियन ऑडियंस को ध्यान में रखते हुए काफी सारे बदलाव किए गए हैं। नाइट मैनेजर के रोल में दिखेंगे अंडररेटेड एक्टर आदित्य रॉय कपूर और मेन विलेन आर्म्स डीलर के कैरेक्टर में दिखेंगे अनिल कपूर, जिन्होंने विलेन के रोल को बड़े ही कन्विंसिंग तरीके से निभाया है और अपनी ही पिछली ढेर सारी हीरो कैरेक्टर वाली मूवीज को टक्कर दिया है। में चार एपिसोड्स हैं जो कि इस सीरीज का एंड नहीं है, कहानी को बीच में ही छोड़ दिया गया है। एंड क्रेडिट्स में आपको इस सीरीज के सेकंड पार्ट का ट्रेलर दिखेगा जो कि जून तक आ सकती है। प्लॉट की ओवरव्यू ये है कि शान, जो कि एक एक्स नेवी ऑफिसर हैं और अब एक नाइट मैनेजर की नौकरी कर रहे हैं, कुछ इंसिडेंट्स की वजह से उनको एक जासूस बनना पड़ता है। बड़े ही चालाकी से शैली की कंपनी में घुस जाते हैं। इस डिज्नी प्लस हॉटस्टार सीरीज को I am D B में 7.8 की रेटिंग मिली है। अगली सीरीज के लीड एक्टर भुवन बम बीवी की वाइंस चैनल से बने इंडियन यूट्यूब सेंसेशन के बड़े पर्दे की जर्नी काफ़ी इंस्पायरिंग है। ये एक fantasy comedy thriller mini series है जिसमें ड्रामा, सस्पेंस और काफ़ी इमोशनल मोमेंट्स हैं। भुवन बम के मजेदार एक्टिंग ने काफ़ी प्रभावित किया है। उनके साथ साथ इसमें दो मराठी एक्टर्स श्रेया पलगांवकर और प्रथमेश परब की परफॉर्मेंस भी गजब की है। भुवन बम जो वसंत का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, उनको एक वरदान मिलता है कि दुनिया की सारी ब्रेकिंग न्यूज़ उनको वक्त से पहले ही पता चल जाती है और इस वरदान को वो पैसों में कैसे कन्वर्ट करते हैं और पैसा आ जाने से इंसान के व्यवहार में क्या-क्या चेंजेस आते हैं, ये इस सीरीज़ में बखूबी दिखाया गया है। स्टोरी एंड में जाने से पहले ही काफ़ी प्रेडिक्टेबल हो जाती है, लेकिन फिर भी काफ़ी एंटरटेनिंग है। डिज्नी प्लस हॉटस्टार की इस सीरीज़ को I am D B में 8.2 की रेटिंग मिली है।
लोग ज़्यादातर main stream commercial movies and web series जिसमें मारधार, खून खराबा और गैंगस्टर्स हो, उनको ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन ये एक ऐसी सीरीज़ है जो हमारे रिच इंडियन हिस्ट्री को दिखाती है, जिसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में डॉक्टर होमी जे भाभा, डॉक्टर विक्रम साराभाई और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जैसे हीरोज़ ने कई सारी कठिनाइयों के बावजूद जो हासिल किया है हमारे देश के लिए, काफ़ी अच्छी तरह से इस सीरीज़ में दिखाया गया है। ये एक ऐसी web series है जिसके पहले सीज़न को कई सारे फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड्स भी मिले हैं और इसके दोनों सीजन्स को मेरे हिसाब से हर एक हिंदुस्तानी को एक बार ज़रूर देखना चाहिए। लीड रोल में है जिम सर्व और इश्वाक सिंह, जिनकी ऑसम एक्टिंग को देखकर आपको ऐसा महसूस होगा कि आप उन्हीं रियल हीरोज को स्क्रीन में देख रहे हैं। इंडिया को न्यूक्लियर पावर बनाने में और 1974 में जो पहली सक्सेसफुल न्यूक्लियर टेस्टिंग पोखरन में की गई थी, उस मिशन के लिए जो इन हीरोज ने लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशंस को फेस किया, ये इस सीरीज में आपको बखूबी दिखाया गया है। सोनी लिव की इस सीरीज को आईएमडीबी में 8.9 की रेटिंग मिली है। इस सीरीज का नाम है फर्जी। ये एक crime thriller comedy web series है जो कि उसी स्पाई वर्स में है जिसमें Manoj Bajpayee starrer the family man भी है, जिसके डायरेक्टर है राज एन डी के। ये रिसेंटली इंडिया की मोस्ट वॉच web series बन गई है, जिसकी व्यूअरशिप फिलहाल सैंतीस मिलियन से भी ज़्यादा है। इसमें लीड रोल में हमें दिखेंगे शाहिद कपूर, जिनकी धमाकेदार एक्टिंग ने इस सीरीज में जैसे जान ही डाल दी हो। ऐसे डायलॉग्स जो आपके दिमाग और जुबां पे कुछ दिनों तक तो रह ही जाएंगे। और साथ ही में हमें दिखेंगे कॉलीवुड सुपरस्टार मक्कल सेल्वन विजय सेतुपति सर। और विलन के रोल में हमें दिखेंगे के के मेनन, जिन्होंने अपने एक्टिंग से अपने कैरेक्टर को बिल्कुल जस्टिफाई किया है। सेटायर और सिचुएशनल कॉमेडी से भरपूर इस सीरीज़ को आप अमेजॉन प्राइम में देख सकते हैं। इस सीरीज़ को आईएमडीबी में 8.4 की रेटिंग मिली है। ऐसी ही मूवीज़ और web series के अपडेट्स के लिए इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।